सोलन शहर जहां हर वर्ष 20 प्रतिशक्त के हिसाब से आवादी बढ़ रही है जिसके चलते सडकों पर जहां बाहनों की आवाजा ही बढ़ती जा रही है बहीं बाजारों में भी ग्राकों और पैदल चलने बालों की संख्या बढ़ती ही जा रही है जिसके चलते बाजारों की स रही है बहीं बाजारों में भी ग्रहकों और पैदल चलने बालों की संख्या बढ़ती ही जा रही है, जिसके चलते बाजारों की सडकें भी छोटी पढ़ने लगी है। पर भी उतर आते हैं नगरपरशत स्मय स्मय पर अतिकरमण कारियों पर कारवाई अमल में लाती है लेकिन अभितक इस पर नियंत्रण नहीं पाय जा सका है सोलन की जनता ने कहा कि जहां एक और बाजारों में हो रहे अतिक्रमन में बाजार की सुंदरता खराब हो रही है बहीं आने जाने बाले लोगों को भारी असुबिदा का सामना करना पड़ रहा है उन्होंने बताए कि अतिक्रमन के कारण आम जंता और बेपारी का आपसी भायचारा भी खतम हो रहा है उन्होंने कहा कि नगर परिशद समय समय पर बाजार में कारवाई अमल में ला रही है लेकिन ये नाकाफी सिध हो रही है इसलिए नगर परिशद को चाहिए कि बे कुछ और कड़े कदम उठाए ताकि बाजारों से अतिक्रमन पूरी तरह से हट जाए उन्होंने कहा कि अतिक्रमन के कारण आपात काल में भी भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है यही बज़ा है कि जिला प्रशासन को और सक्त कदम उठाने की आवशित्ता है दूसरे विक्ति होते हैं उन लोगों को भी आने जाने में वहां पर बहुत ज़्यादा कठिनाई होती है कारेकर में बक्तों चलाए शोचे पर काई मिलते हैं ब्रेक के बाद